तो स्वागत है आपका एक बार फिर आपके अपने चैनल Hello Teacher में। और आज हम जो टॉपिक देखने जा रहे हैं वो बहुत ही मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक रहने वाला है, जो कि आपकी कॉम्पिटिटिव एग्जाम आने वाली है उस एग्ज़ाम के लिए, खास करके talathi की जो एग्ज़ाम आने वाली है उस एग्ज़ाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक रहने वाला है। जो पुरस्कार है वो पुरस्कार के लिए जो टॉपिक रहने वाला है वो हम यहाँ पे ले रहे हैं। तो इस टॉपिक में हम पद्म पुरस्कार के बारे में जानकारी देखेंगे। तो पद्म पुरस्कार क्या होता है, कब से चालू हुआ और कौन से कौन से पुरस्कार इसमें दिए जाते हैं और कौन से श्रेणी के लिए दिए जाते हैं, इस सब की मैं इंफॉर्मेशन जो है इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। तो चलो देखते हैं, जो कि आपको स्क्रीन पे देख रहा होगा कि पद्म पुरस्कार के बारे में इंफॉर्मेशन देख रहे हैं। तो पद्म पुरस्कार और इसका जो स्टार्ट हुआ है पद्म पुरस्कार देना वो कौन से ईयर से चालू हुआ है और कितनी श्रेणी में इसको दिया जाता है और इनको कौन सी कौन सी फैसिलिटी मिलती है, ये सब हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। तो पद्म पुरस्कार, तो इसमें जो पहला टॉपिक दिया है कि पद्म पुरस्कार वर्ष उन्नीस सौ चौवन में प्रारंभ किए गए थे, मतलब उन्नीस सौ चौवन में जो है इसका स्टार्ट हुआ था। वर्ष उन्नीस सौ अठहत्तर, उन्नीस सौ उन्नासी तथा उन्नीस सौ तिरानवे से लेकर उन्नीस सौ सत्तानवे के दौरान थोड़े से अंतराल को छोड़कर ये पुरस्कार प्रत्येक वर्ष गणतंत्र दिवस पर घोषित किए गए हैं। ठीक है, तो जो पद्म पुरस्कार है उन्नीस सौ चौवन में शुरू हुए थे, ये इंपॉर्टेंट है, आईएमपी है कि कभी-कभी ये भी क्वेश्चन बन जाता है कि पद्म पुरस्कार की जो स्टार्टिंग है देने की वो कौन से ईयर में हुई थी। और इसमें वर्ष उन्नीस सौ अठहत्तर, उन्नीस सौ उन्नासी तथा उन्नीस सौ तिरानवे से उन्नीस सौ सत्तानवे के दौरान थोड़े से अंतराल को छोड़कर ये पुरस्कार प्रत्येक वर्ष गणतंत्र दिवस पर घोषित किए जाते हैं। मतलब अठहत्तर, उन्नासी, तिरानवे और सत्तानवे के अलावा अभी तक जो भी जितने भी पद्म पुरस्कार दिए गए हैं वो गणतंत्र दिवस, गणतंत्र दिवस पर दिए गए हैं। ठीक है, इसके बाद जो है कि ये पुरस्कार तीन श्रेणियों में अर्थात पद्म विभूषण, पद्म भूषण तथा पद्मश्री में प्रदान किए जाते हैं। तो ये जो पुरस्कार है तीन श्रेणियों में बांटे जाते हैं। तीन श्रेणियाँ क्या है? तो पद्म विभूषण, पद्म भूषण तथा पद्मश्री, ये तीन श्रेणियों में इसको बांटा जाता है। तो इसमें से जो पहली श्रेणी है पद्म विभूषण, तो ये पद्म विभूषण पुरस्कार जो है असाधारण एवं विशिष्ट सेवा के लिए दिया जाता है। मतलब असाधारण सेवा जो है और विशिष्ट सेवा के लिए पद्म विभूषण पुरस्कार दिया जाता है। बाद में जो पद्म भूषण पुरस्कार होता है उच्च कोटि की विशिष्ट सेवा के लिए पद्म भूषण पुरस्कार दिया जाता है और पद्मश्री जो है विशिष्ट सेवा के लिए प्रदान किया जाता है। ठीक है, तो दोनों तीन कैटेगरी में ये पुरस्कार बांटा जाता है। तो आईएमपी टॉपिक है। और ये तीन कैटेगरी कौन सी कौन सी है, तो पद्म विभूषण, पद्म भूषण और पद्मश्री है। तो पद्म विभूषण कब दिया जाता है? असाधारण विशिष्ट सेवा के लिए जो है पद्म विभूषण दिया जाता है। पद्म भूषण उच्च कोटि की विशिष्ट सेवा के लिए दिया जाता है तथा पद्मश्री विशिष्ट सेवा के लिए प्रदान किया जाता है। ठीक है, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसके बाद जो हम देखने वाले हैं कि इसका जो अगला पॉइंट रहने वाला है वो अगला पॉइंट है, इन पुरस्कारों को प्रदान करने का आशय किसी विशिष्ट कार्य को मान्यता प्रदान करना है तथा यह पुरस्कार सभी प्रकार की गतिविधियां क्षेत्र जैसे कि कला, साहित्य और शिक्षा, खेलकूद, चिकित्सा, समाज सेवा, विज्ञान और इंजीनियरिंग, लोक कार्य, सिविल सेवा, व्यापार और उद्योग आदि में समाष्ट और असाधारण उपलब्धियां सेवाओं के लिए प्रदान किया जाता है। तो ये पुरस्कार ऐसे एक विशिष्ट पुरस्कार विशिष्ट श्रेणी के लिए या विशिष्ट कार्य के लिए नहीं दिया जाता। तो ये सब मिला के इसका जो रहेगा उस सभी के लिए पुरस्कार कॉमन पुरस्कार दिया जाता है। मतलब इसमें जो आएगा वो जो क्षेत्र आएंगे उसमें कला, शिक्षा, खेलकूद, इंजीनियरिंग, समाज सेवा, ये सभी क्षेत्रों को मिला के जो है इसमें से जो अद्भुत कार्य करेंगे उसको इस पुरस्कार के लिए चुना जाता है। ठीक है, इसके बाद जो है कि चयनित किए जाने वाले व्यक्ति की उपलब्धियों में लोक सेवा का तत्व होना चाहिए। यह किसी विशेष क्षेत्र में उत्कृष्टता नहीं, अपील उत्कृष्टता से अधिक होनी चाहिए। तो लोक सेवा मतलब जो कि समाज कल्याण के लिए सेवा की गई है वो या देश का नाम जो है या ऊंचा करने के लिए जो सेवा की गई है उसके लिए ये पुरस्कार दिया जाएगा। किसी विशेष व्यक्ति विशेष के लिए अगर आप कार्य करते हो तो उसके लिए पुरस्कार नहीं दिया जाता है। इसके बाद जो है सभी व्यक्ति जाति, व्यवसाय, पद अथवा लिंग के भेदभाव के बिना इन पुरस्कार के लिए पात्र होते हैं। तो व्यक्ति, जाति, व्यवसाय, पद मतलब यह पुरस्कार देते समय ना किसी व्यक्ति जाति, व्यक्ति के जाति का, व्यवसाय का या किसी पद का जो है और किसी के लिंग का मतलब लिंग स्त्री पुरुष है कि समलिंगी, इसका कोई भी विचार इसमें नहीं किया जाएगा। और ये पुरस्कार जो है देते वक्त किसी के जाति का या व्यवसाय का और पद का और लिंग का विचार नहीं किया जाता। ये पुरस्कार जो भी किया जाता है उसके कार्य के ऊपर डिपेंड किया जाता है। इसके बाद जो है तथापि सरकारी कर्मचारी जिनमें डॉक्टर तथा वैज्ञानिकों को छोड़कर सार्वजनिक क्षेत्र उपक्रम में कार्य कर रहे कर्मचारी भी शामिल है, इन पुरस्कार के लिए पात्र नहीं है। ठीक है, तो इसमें सरकारी कर्मचारी जैसे डॉक्टर और वैज्ञानिक को छोड़कर बाकी के जितने भी सरकारी कर्मचारी आते हैं इस पुरस्कार के लिए पात्र नहीं होते। इसके बाद ये पुरस्कार सामान्यतः मरणोपरांत प्रदान किया जाता है। तथापि अत्यधिक पात्र मामलों में सरकार मरणोपरांत पुरस्कार प्रदान करने पर विचार कर सकती है। यदि सम्मानित किए जाने के लिए प्रस्तावित व्यक्ति का निधन हाल ही में अर्थात उस वर्ष के गणतंत्र दिवस से एक वर्ष पूर्व की अवधि के भीतर हुआ हो जिस पर उक्त पुरस्कारों को घोषित किया जाना प्रस्तावित होता है। ठीक है, इस, इसके बाद जो पॉइंट है।
सबसे बड़ा पॉइंट इसमें कि ये जो पुरस्कार दिया जाता है ज़्यादातर ये मरने के बाद ही घोषित किया जाता है। जिस व्यक्ति ने वो कार्य किया उस व्यक्ति के मरने के बाद, मतलब मरणोपरांत इस पुरस्कार को घोषित किया जाता है। इसके बाद जो पॉइंट है, उच्चतर उच्चतर श्रेणी का पद्म पुरस्कार किसी ऐसे व्यक्ति को ही प्रदान किया जा सकता है जिसके मामले में पूर्व पद्म पुरस्कार प्रदान किए जाने के समय के कम से कम पाँच वर्ष की अवधि बीत गई हो, तथापि अत्यधिक पात्र मामलों में पुरस्कार समिति द्वारा इस अवधि में छूट प्रदान की जा सकती है। इसके बाद जो पॉइंट है कि सभी राज्य और संघ राज्य क्षेत्र सरकारी सरकारों, भारत सरकार के मंत्रालयों, विभागों, भारत रत्न और पद्म विभूषण पुरस्कारों प्राप्तकर्ताओं तथा उत्कृष्ट संस्थानों से हर वर्ष सिफारिशें आमंत्रित करना एक सामान्य प्रक्रिया है। इसमें तथा मंत्रियों, राज्य के मुख्यमंत्री, राज्यपाल, सांसद, सदस्य तथा गैर सरकारी व्यक्तियों, निकाय आदि निकायों आदि जैसे अन्य स्रोतों से प्राप्त सिफारिशों को भी पद्म पुरस्कार समिति के समक्ष रखा जाता है। पद्म पुरस्कार समिति का गठन प्रतिवर्ष प्रधानमंत्री द्वारा किया जाता है। इसके बाद जो है कि जो भी पद्म पुरस्कार समिति का जो गठन है ये इम्पोर्टेंट है यहाँ पे कि पद्म पुरस्कार समिति का जो गठन है वो पद्म पुरस्कार समिति का गठन प्रतिवर्ष प्रधानमंत्री द्वारा किया जाता है। ठीक है, तो इम्पोर्टेंट टॉपिक है कि पद्म पुरस्कार समिति का गठन किसके द्वारा किया जाता है, तो प्रधानमंत्री के द्वारा ये गठन किया जाता है। इसके बाद जो है नामांकित नामांकन आमंत्रित करने की तारीख तथा नामांकन सिफारिश की प्राप्ति की अंतिम तारीख क्रमशः एक मई तथा पंद्रह सितंबर है। इस अवधि के दौरान प्राप्त नामांकनों पर ही विचार किया जाता है। तो ये नामांकन की जो तारीख होती है एक मई तथा पंद्रह सितंबर के बीच में इसको नामांकित किया जाना चाहिए। इसके बाद जो है कि पद्म पुरस्कार समिति द्वारा की गई सिफारिशों प्रधानमंत्री और राष्ट्रपति के अनुमोदनार्थ प्रस्तुत की जाती है। तो पद्म पुरस्कार समिति द्वारा की गई जो सिफारिश होती है प्रधानमंत्री और राष्ट्रपति के अनुमोदन पर प्रस्तुत की जाती है। फिर है एक वर्ष में प्रदान किए जाने वाले पुरस्कारों की कुल संख्या मरणोपरांत पुरस्कार तथा विदेशियों के दिए जाने वाले पुरस्कार को छोड़कर 120 से अधिक नहीं होनी चाहिए। तो ये भी इम्पोर्टेंट है। तो जो एक वर्ष में प्रदान किए जाने वाले पुरस्कारों की जो कुल संख्या होती है मरणोपरांत तथा विदेशों के जो दिए जाते हैं उसको सभी मिलाकर 120 से अधिक नहीं होनी चाहिए। ठीक है, तो इसके बाद जो है कि इन पुरस्कार को की घोषणा प्रतिवर्ष 26 जनवरी के अवसर पर की जाती है तथा ये राष्ट्रपति में राष्ट्रपति भवन में आयोजित पुरस्कार समारोह में भारत के राष्ट्रपति द्वारा प्रदान किए जाते हैं। घोषणा जो होती है 26 जनवरी को होती है और ये जो इसका जो पुरस्कार देने का जो समारोह होता है वो राष्ट्रपति भवन में राष्ट्रपति के हाथों से हो जाता है। ठीक है, ये और ये जो पुरस्कार देते हैं वो भारत के राष्ट्रपति देते हैं। ये समारोह सामान्यतः मार्च अप्रैल माह में आयोजित किया जाता है। फिर जो है कि इस अलंकार में, इस अलंकरण में राष्ट्रपति के हस्ताक्षर और मुहर से जारी की गई एक सनद प्रमाण पत्र तथा मेडल शामिल होता है। प्रत्येक पुरस्कार विजेता के संबंध में संक्षिप्त ब्यौरे वाली एक स्मारिका भी समारोह वाले दिन की जारी की जाती है। ठीक है, इसके बाद जो है पुरस्कार प्राप्तकर्ता, सबसे पहले तो आप ये देख लीजिए कि इस पुरस्कार में होता क्या है। तो इस अलंकार में, अलंकरण में राष्ट्रपति के हस्ताक्षर होते हैं और इसमें एक मुहर लगी होती है और फिर जो एक सनद रहेगा, प्रमाण पत्र रहेगा, उस पर जो तथा एक मेडल रहेगा और उसमें जो जिस व्यक्ति को दिया जाएगा उसका संक्षिप्त में उसने कौन सा कार्य किया उसके बारे में दिया जाएगा। ठीक है, इसके बाद जो है पुरस्कार प्राप्तकर्ताओं को आ, मेडल की एक प्रतिकृति भी प्रदान की जाती है जिसे वे अपनी इच्छा अनुसार किसी भी समारोह, राजकीय समारोह आदि में पहन सकते हैं। ठीक है, इसके बाद जो है यह पुरस्कार कोई पदवी नहीं है और इसे पत्र, शीर्ष निमंत्रण पत्र, पोस्टर, पुरस्कार आदि पर भी पुरस्कार विजेता के नाम के आगे या पीछे उल्लिखित नहीं किया जा सकता है। इसके दुरुपयोग की स्थिति में चूककर्ता को इस पुरस्कार से वंचित कर दिया जाएगा। तो ये पुरस्कार जो होता है कोई पदवी नहीं होती और इसका जो यूज है आप अपने नाम के आगे नहीं कर सकते। ठीक है, क्योंकि अगर आप ऐसा करते तो इसका ये पुरस्कार आपसे छीन लिया जा सकता है। इसके बाद जो है इन पुरस्कारों के साथ कोई नगद भत्ता अथवा रेल हवाई यात्रा में रियायती आदि के रूप में कोई सुविधा या लाभ प्रदान नहीं किया जाता है। तो इस पुरस्कार को जो है जिनको भी मिलता है कोई नगद भत्ता नहीं मिलेगा और ना ही किसी रेल या हवाई यात्रा में आपको इसमें सुविधा दी जाएगी और ना ही किसी प्रकार का लाभ दिया जाएगा। ठीक है, तो ये इस पुरस्कार के बारे में हमने यहाँ पे इंफॉर्मेशन देखी, बहुत ही महत्वपूर्ण इन्फॉर्मेशन यहाँ पे है। और एग्ज़ाम जो भी है आपके कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम जो भी आने वाली है इसके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है और इस टॉपिक के ऊपर, पुरस्कार के टॉपिक के ऊपर कम से कम दो तीन प्रश्न आपको देखने को मिल जाएंगे। और जो जो हमने अंडरलाइन किया है वो बहुत ही इम्पोर्टेंट चैप्टर है, उसका आप एक बार नोट आउट करके रख सकते हैं। तो अभी तक आपने हमारे चैनल अगर Hello Teacher को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को क्लिक कर लीजिए। और इसके बाद के वीडियो में हम TALATHI के जो पिछले ईयर के पेपर है और जो नया पैटर्न आया है TALATHI का, उस पैटर्न के बारे में चर्चा करेंगे। Thank you, धन्यवाद।